Hi everyone, welcome back to my channel Astral Dimension. तो आज की वीडियो के अंदर बात करते हैं Moon के बारे में इन डिफरेंट साइंस। तो इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमने देखा बेसिकली Moon है क्या और कौन-कौन सी चीज़ें और होती हैं Moon के लिए in addition to, uh, nourishment and motherly vibes. तो उनके अलावा भी Moon का एक साइड है, उसको हमने देखा था, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो इस रीडिंग में हम ये देखेंगे किस तरीके से हम Moon को स्टडी कर सकते हैं किसी के भी चार्ट में, ये समझने के लिए कि उनका माइंडसेट कैसा है, उनके माइंड का फ्रेमवर्क कैसा है। और एक चीज़ मैं आपको पहले ही मेंशन कर दूं, अभी मैं जितने भी आपको Moon, अ, साइंस के अकॉर्डिंग बता रही हूँ ये सिर्फ 10% है। तो आप इसको सिर्फ रीडिंग के अंदर नहीं ले सकते हैं, आप इसको एज रीडिंग नहीं दे सकते हैं। और इसके डिफरेंट लेयर्स होते हैं, तो ये एक तरीके से आपको कंसिडर करना है, ये लेयर 1 है या 2 कह सकते हैं, लेयर 1 या 2 है ये किसी के भी चार्ट को देखने के लिए, लेकिन ये पूरी एक, अ, डिफाइंड डेफिनेशन नहीं होगी Moon की उस साइन के अंदर, क्योंकि उसके लिए हम ये भी देखेंगे कि उस एक पर्टिकुलर हाउस के अंदर किस किस प्लैनेट का एस्पेक्ट है, डिग्री क्या है, वेनिंग है या वैक्सिंग है, वो सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Moon को in the sign of Aries. तो जल्दी जल्दी सबको डिस्कस करेंगे, लेकिन बाद में मैं इन जब साइंस को डिस्कस करूंगी कि एरीज का साइन क्या है, टॉरस का साइन क्या है, तब आपको ज़्यादा डेप्थ में पता चलेगा कि हर एक प्लैनेट वहाँ पे बिहेव कैसे करेगा। तो अभी हम देखते हैं Moon को सारे साइंस के अंदर। सबसे पहले अगर एरीज की हम बात करें, और एक और चीज़ जो Moon होता है वो सोच है। अब आपको ये देखना है कि जो Moon है वो सबसे ज़्यादा जिस एक चीज़ को इम्पैक्ट कर रहा है वो है हमारी सोचने समझने की, अ, कैपेबिलिटी। तो यहाँ पे जो Moon है वो आपको फिजिकली अफेक्ट नहीं कर रहा है, वो आपको मेंटली अफेक्ट कर रहा है। आपको जो भी चीज़ फील हो रही है, चाहे वो गिल्ट है, शेम है, लस्ट है या हैप्पीनेस है, सॉरो है, वो सब Moon फील करवा रहा है। और इसीलिए जो Moon राशि चार्ट होता है, जो chandrama का चार्ट होता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स सिर्फ और सिर्फ Moon राशि चार्ट देखते हैं कोई भी चीज़ प्रिडिक्ट करने के लिए कि इस वक्त आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो चीज़ आप फील कर रहे हैं आप उसी चीज़ से तो रेजोनेट करेंगे कि हाँ मैं ये फील कर रहा हूँ इन दिनों। तो यही इसीलिए जो Moon होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। कभी-कभी सन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस Moon को दी जाती है। तो सबसे पहले देखते हैं एरीज के साइन में। बेसिकली एरीज के साइन में होने का मतलब है यहाँ पे Moon सिर्फ और सिर्फ आपको अपने बारे में सोचने पे मजबूर कर रहा है। अपने बारे में इन द सेंस कि मैं क्या फील कर रहा हूँ, इस काम से मैं क्या फील करूँगा, अगर मैं ऐसा करूँगा तो मुझे कैसा लगेगा, इसने मेरे साथ ये कर दिया, इसने मुझे ये कह दिया। हर एक चीज़ का जो सेंटर पॉइंट होता है वो हो जाता है मैं in the sign of Aries. वैसे तो हर कोई सोचेगा कि नहीं, हर कोई तो ऐसे सोचता है, अपने बारे में ही सोचता है, लेकिन आपको अलग-अलग साइंस के अंदर पता चलेगा कि किस तरीके से हर साइन के अंदर कुछ ना कुछ शिफ्ट आ जाएगा सोच के अंदर। एरीज के साइन के अंदर बेसिकली एक तो Moon का मोटिव होता है कुछ क्रिएट करना, क्योंकि यहाँ पे जितने भी नक्षत्र आते हैं एरीज के साइन में उन सबका मेन फोकस होता है क्रिएशन या हीलिंग। तो यहाँ पे या तो अपनी बॉडी के ऊपर इतना फोकस होता है कि इंसान बहुत हेल्थ कॉन्शियस हो जाता है, फिटनेस फ्रीक हो जाता है, क्या खा रहा है, क्या कर रहा है, उससे उसकी हेल्थ पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, पर्सनालिटी पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, ये सारी चीज़ें माइंड के अंदर कॉन्स्टेंटली रहती हैं। तो एरीज के साइन में हल्का सा सेल्फिशनेस आती है और उतनी ही हाइपर एक्टिविटी आती है। क्यों? क्योंकि यह है फायर साइन। जब भी Moon किसी भी फायर साइन के अंदर होगा नेचुरली वो हाइपर एक्टिव होगा। जितनी तेज़ी से वो लोग कोई भी काम स्टार्ट करते हैं उतनी ही तेज़ी से वो बर्न हो जाते हैं और उनकी एनर्जी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पे Moon के साथ भी यही है, हाइपर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, इम्पल्सिवनेस बहुत ज़्यादा है, जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन ले लेंगे, कोई भी चीज़ स्टार्ट कर देंगे। ये डिपेंड करेगा बाद में कि बाकी प्लैनेट्स की स्ट्रेंथ कैसी है देखने के लिए कि वो काम होगा या नहीं होगा। लेकिन फिलहाल Moon एरीज के साइन में hyper active and hyper sensitive बहुत ज़्यादा हो जाता है, अपने आप पे चीज़ें बहुत ज़्यादा ले लेता है, जिसे कहते हैं बहुत जल्दी पर्सनल चीज़ों को ले जाना। और अगर गलती से भी इन लोगों को आपने ये फील करवा दिया कि आपने उनकी इंसल्ट कर दी है, तो वो किसी भी एक्सटेंट तक जाएंगे फिर अपना बदला लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा इनसेंसिटिव भी Moon हो जाता है। टॉरस के साइन की बात करें, टॉरस का साइन है वैल्यूएबल। यहाँ पे Moon सोचेगा कि अगर मैं ये काम कर रहा हूँ तो इससे मेरी लाइफ में वैल्यू क्या ऐड हो रही है, मुझे कौन सी सिक्योरिटी मिल रही है काम करने के बाद। यहाँ पे Moon कोई भी ऐसा काम आपको सोचने ही नहीं देगा जिससे आपको कोई परमानेंट सिक्योरिटी ना मिल रही हो। रिलेशनशिप के बारे में सोचेगा तो परमानेंट सिक्योरिटी, या फिर हल्का सा मनी माइंडेड हो जाएगा और फिर उनको उस रिलेशनशिप के अंदर सिर्फ मेंटल सिक्योरिटी नहीं वेल्थ भी चाहिए। अब यहाँ पे आपको ये नहीं सोचना है कि मेरा Moon ऐसा है, मैं तो ऐसे नहीं हूँ। मैंने अगेन आपको कहा है अलग-अलग पैरामीटर्स हम डिस्कस करेंगे, यहाँ पे सिर्फ लेवल 2 है। और अगर आप मनी माइंडेड नहीं हैं तो आपको चाहिए commitment, long term commitment and security, वो भी एक तरीके की सिक्योरिटी है। तो यहाँ पे कॉन्स्टेंटली माइंड के अंदर रहेगा कि मुझे चाहिए इस काम से कोई वैल्यू। अगर किसी काम के अंदर इनको वैल्यू नज़र नहीं आ रही है तो उस काम को ये टच भी नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पे आ जाता है ब्यूटी का फैक्टर। अगर कोई चीज़ ब्यूटीफुल है तो उस एक चीज़ को अपनी लाइफ में ऐड करना ही करना है, तो एक तरीके की जिद क्रिएट हो जाती है। यहाँ पे Moon, Moon और मेंटल स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग है क्योंकि यह है फिक्स्ड अर्थ साइन। जैसे ही Moon किसी भी अर्थ साइन में जाता है तो जो माइंड की कैपेबिलिटीज़ हैं वो स्ट्रांग हो जाती हैं। ऐसे इंसान को आप इजीली बहका नहीं सकते, इजीली आप उनको किसी भी बात के अंदर मैनिपुलेट नहीं कर सकते। तो ये एक और स्ट्रेंथ पॉइंट होता है। जैसे, अ, फायर साइंस के अंदर होता है हाइपर एक्टिविटी, अर्थ साइंस के अंदर होता है स्टेबिलिटी। यहाँ पे माइंड के पास स्टेबिलिटी है, किसी भी चीज़ को ठहर के सोच सकते हैं। जेमिनाई का साइन, जेमिनाई का साइन है डुअल एनर्जी। यहाँ पे एक तो कम्युनिकेशन, यहाँ पे कॉन्स्टेंटली आप सोचेंगे कि अगर ये इंसान मुझसे कम्युनिकेशन के लेवल के ऊपर कनेक्ट नहीं कर पा रहा है, वाइब मैच नहीं कर पा रहा है, एक फ्रेंडशिप फॉर्म नहीं हो पा रही है, तो मुझे मज़ा नहीं आएगा। तो बेसिकली यहाँ पे Moon को चाहिए एक लेवल की friendship, comfort, companionship and communication. यहाँ पे कॉन्स्टेंटली आपको लग रहा है लेफ्ट आउट ना मैं फील करूँ तो मुझे कोई इनपुट देना चाहिए, मुझे कोई आइडिया देना चाहिए। कॉन्स्टेंटली माइंड के अंदर इतने क्रिएटिव आइडियाज़ होंगे कि आप बैठ के इनसे किसी भी टॉपिक के ऊपर बात करवा लीजिए, किसी भी टॉपिक का सोल्यूशन निकलवा लीजिए, निकाल देंगे। बहुत ज़्यादा जिसे हम कह सकते हैं एक तो, अ, क्रिएटिव, इनोवेटिव और उतने ही ज़्यादा चंचल।
यहाँ पे एक माइंड के अंदर इतनी एक्टिविटी हो रही होती है कि इंसान एग्जॉस्टेड फील करता है 90% ऑफ द टाइम। अगर आप कहीं पे बैठे हुए हैं और आपने सुबह से कुछ काम नहीं किया, लेकिन आपका जो Moon है जेमिनाई के साइन में है, तो by the end of the day आप कंप्लीटली एग्जॉस्टेड होंगे, क्योंकि आपके माइंड ने उतना काम किया होगा ऑन अ डेली बेसिस। और इसीलिए इन लोगों को लगता है कि हम मोस्ट ऑफ द टाइम थके हुए क्यों रहते हैं, हमने तो कोई काम भी नहीं किया। उसका रीज़न है ये हाइपर एक्टिविटी। जैसे ही इस डूल साइन के अंदर Moon आता है तो चंचलता का लेवल है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। डिसीजंस लेने में डिफ़िकल्टी, क्योंकि यहाँ पे डिसीजंस जैसे ही इंसान लेने के बारे में सोचता है फिर लगता है नहीं ये नहीं ये कर लूँगा, नहीं ऐसे नहीं वैसे कर लूँगा, नहीं अब नहीं तब कर लूँगा। तो ये एक के बाद एक डिसीजंस चेंज होते हैं। और अगर यहाँ पे कोई भी जिसे कह सकते हैं जो हाउस प्लेसमेंट है वो भी फिक्स नहीं है तो और ज़्यादा डिफिकल्टी क्रिएट हो जाती है। तो यहाँ पे कॉन्स्टेंटली इंसान को चाहिए कंपेनियनशिप एंड कम्युनिकेशन का लेवल। और यहाँ पे जो सोच है वो बेसिकली यही होती है कि मैं कहीं लेफ्ट आउट ना हो जाऊँ, मुझे कुछ क्रिएटिव इनपुट देना है। उसके बाद आता है कैंसर का साइन। कैंसर का साइन Moon ओरिजिनली रूल करता है, लेकिन पता नहीं क्यों मैंने अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कैंसर के साइन के अंदर Moon को ज़्यादा पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव देखा है। किस तरीके से? या तो ये इतने ज़्यादा प्रॉब्लम्स के अंदर खुद को इन्वॉल्व करवा लेंगे दूसरों की कि इनके पास खुद के लिए टाइम नहीं होगा, या ये इतने पॉजेसिव एंड इतने डेंजरस हो जाएंगे कि जो चीज़ इनको अपनी लाइफ में चाहिए उसके लिए सीरियल किलर तक बन सकते हैं। तो ये एक बहुत एक्सट्रीम साइड होता है Moon का। यहाँ पे Moon को हम कम्प्लीटली वाइट या कम्प्लीटली ब्लैक देख सकते हैं। बाकी सारे साइंस के अंदर मैंने मून्स को अलग-अलग शेड्स में देखा है कि थोड़ी बहुत एक लीवे होती है किसी और, अ, सेंस के लिए, किसी और फीलिंग के लिए, लेकिन कैंसर के साइन में Moon थोड़ा सा डेंजरस होता है, क्योंकि या तो वो कम्प्लीटली वाइट होता है या वो कम्प्लीटली ब्लैक होता है। एंड ब्लैक होने का मतलब है कि ये आपको दूसरों की प्रॉब्लम्स को सक करने पे मजबूर कर देता है। लोग आपको स्पंज समझने लग जाते हैं कि आप तो उनके इमोशंस को झेलेंगे ही झेलेंगे, आप उनके इमोशनल बर्डन को झेलेंगे ही झेलेंगे। और हर कोई दूर दूर से आपके पास आके अपने इमोशनल बर्डन को बताएगा, अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेगा, और आप अंदर ही अंदर ये सोच रहे होंगे हाय ये कितना परेशान है, और आप उस चीज़ से डबल परेशान हो जाएंगे क्योंकि आपको समझ नहीं आएगा कि अब इस इन्फॉर्मेशन का मैं करूँ क्या। तो आप कॉन्स्टेंटली उस इन्फॉर्मेशन के अंदर ही सोच रहे हैं, नेगेटिव थिंक कर रहे हैं, ओवर थिंक कर रहे हैं। या फिर आपको हो जाएगा एक पॉजेसिवनेस और जेलेसी, और आप कॉन्स्टेंटली सोचेंगे कि इस इंसान ने मुझे रिजेक्ट कैसे कर दिया, इस इंसान ने मेरी केयर क्यों नहीं ली, इस इंसान ने मेरे इमोशंस को वैल्यू क्यों नहीं किया, अब मैं इसको दिखाऊंगा कि इस चीज़ का रिवेंज कैसे लिया जाता है। और फिर वो दूसरी साइड पे Moon चला जाता है। तो यहाँ पे जो Moon है उसके अंदर हीलिंग एनर्जी है, लेकिन वो हीलिंग एनर्जी कभी भी एक किलर के अंदर कन्वर्ट हो सकती है, अकॉर्डिंग टू my experience, जितने चार्ट्स अभी तक मैंने डिस्कस करे हैं, स्टडी करे हैं। उसके बाद आता है लियो का साइन। लियो का साइन एक रीगल साइन है और अगेन ये फायर साइन है, तो यहाँ पे हाइपर सेंसिटिविटी है। वाटर साइन के अंदर एक चीज़ होती है, जैसे मैंने आपको उससे पहले जो कैंसर का साइन है उसके अकॉर्डिंग वाटर साइन के अंदर होती है फ्लोई एनर्जी, फ्लेक्सिबिलिटी, किसी भी एनवायरनमेंट में एडजस्ट करने की कैपेबिलिटी जो होती है माइंड के अंदर, मेंटल स्ट्रेंथ में, वो वाटर साइंस के अंदर आती है।
अब ये जो लियो का साइन है, अगेन फायर साइन, तो हाइपर सेंसिटिविटी होगी यहाँ पे। इसके साथ साथ एक चीज़ होती है लॉयल्टी एंड रिस्पेक्ट। इन लोगों को पता है, इनके माइंड के अंदर एक चीज़ कॉन्स्टेंटली चल रही है, अगर कोई इंसान लॉयल है, अगर कोई इंसान रिस्पेक्टफुल है तो उसके लिए कुछ भी कर दो। और उसी एक पैरामीटर के ऊपर ये हमेशा रहते हैं। इनके लिए इनकी लॉयल्टी एंड इनकी रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर गलती से भी इन दो पैरामीटर्स को हर्ट किया गया तो इनकी पूरी पर्सनालिटी आपके अगेंस्ट हो जाएगी। तो कॉन्स्टेंटली जो चीज़ इनके माइंड में चल रही है वो ये है, एक सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स भी है, प्लस एक मैग्निफिसेंट पर्सनालिटी क्रिएट करनी ही करनी है। अगर ये कहीं जा रहे हैं और इन्हें वहाँ पे अटेंशन नहीं मिल रहा है तो दोबारा ही उस जगह पे जाएंगे भी नहीं। ये एक अलग तरीके का ट्रेट है Moon का, स्पेशली लियो के साइन के अंदर। काफ़ी रीगल साइन है, काफ़ी रीगल पर्सनालिटी है, लेकिन इन लोगों को ट्रीटमेंट भी स्पेशल चाहिए। अगर स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिली तो फिर बहुत ज़्यादा जिसे कह सकते हैं सेल्फिशनेस यहाँ पे क्रिएट हो जाती है। दूसरी चीज़, इस एक साइन के अंदर Moon थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करता है अकॉर्डिंग टू मी। इस एक साइन के अंदर लोग इनको ईजिली समझ नहीं पाते हैं, बहुत जल्दी मिसअंडरस्टूड ये हो जाते हैं लोग, क्योंकि इनको अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना नहीं आता। अगर ये किसी की केयर भी कर रहे हैं तो वो केयर ऐसे करेंगे कि सामने वाले को लगेगा कि यार ये बदतमीजी कर रहा है हमसे, या ये कुछ ज़्यादा ही कंट्रोलिंग एंड डोमिनेंट हो गया है हमारे ऊपर। तो इनकी जो केयर है वो मिसअंडरस्टूड हो जाती है बहुत बार। अब बात करते हैं वर्गो के साइन की। वर्गो के साइन के अंदर Moon की प्लेसमेंट हो जाती है थोड़ी सी टॉक्सिक। क्यों? Moon जब भी वर्गो के साइन के अंदर होता है तो इंसान को आदत होती है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की, सोल्यूशन निकालने की। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व करने की आदत सिर्फ प्रॉब्लम और सोल्यूशन तक नहीं रहती है। अगर अब इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है सपोज करिए, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे ताकि ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। और इसीलिए इन लोगों के साथ रहना बहुत टफ बात हो जाती है, क्योंकि अगर सब कुछ एकदम सही चल रहा है तो ये किसी भी चीज़ को कट करेंगे सिजर से, ब्लेड से, और प्रॉब्लम को बाहर निकालेंगे, फिर उस चीज़ को डिस्कस करेंगे, और आसपास के लोगों के लिए वो चीज़ बहुत ट्रॉमेटिक हो जाती है। इनके खुद के लिए ट्रॉमेटिक है, इनको पता भी नहीं है कि ये कॉन्स्टेंटली अपने माइंड के अंदर एक टॉक्सिक सिचुएशन क्रिएट करे जा रहे हैं। कॉन्स्टेंटली ओवर थिंक करेंगे, कॉन्स्टेंटली हर एक चीज़ को बहुत प्रिसीशन के साथ देखेंगे, बहुत बारीकी से लेयर बाय लेयर चेक करेंगे और कहीं ना कहीं कोई ना कोई फ्लॉ निकाल ही लेंगे। प्लस नर्वस सिस्टम इन लोगों का थोड़ा सा इंपैक्टेड हो सकता है अगर मर्क्यूरी भी स्ट्रांग नहीं है तो। तो इस एक चीज़ का ध्यान रखना होता है। फिटनेस फ्रीक, हेल्थ कॉन्शियस, क्योंकि वर्गो का साइन है नेचुरली, एंड हीलिंग एनर्जी यहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग है, एंड मेंटल कैपेबिलिटी स्ट्रॉन्ग है, याद रखिए क्योंकि ये अर्थ साइन है, यहाँ पे मेंटल कैपेबिलिटी इनकी स्ट्रॉन्ग है, फिक्स्ड है माइंड, ईजिली आप इनको मैनिपुलेट नहीं कर सकते, लेकिन ये खुद सिर्फ अपने आप को मैनिपुलेट कर सकते हैं, खुद अपने आप को ये इतना डिस्टर्ब कर लेंगे कि फिर इनको किसी भी उस होल से बाहर नहीं निकाल के ला सकता। अब आते हैं लीब्रा के साइन में। लीब्रा के साइन में Moon हो जाता है ब्यूटीफुल। ये Moon किसी भी चीज़ को अगर टच कर देगा तो वो चीज़ हो जाएगी ब्यूटीफुल। तो सपोज करिए अगर आपके चार्ट के अंदर ये Moon है तो आपको पता है एग्जैक्टली हर एक ओकेजन को स्पेशल कैसे किया जाए, हर एक इंसान को स्पेशल कैसे फील करवाया जाए, किस तरीके से किसी इंसान को इतना खुश कर दिया जाए कि वो आपको, अ, अपनी लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कंसिडर कर ले। क्यों? क्योंकि इस Moon के पास एक स्पेशल टैलेंट है डिप्लोमेसी का।
ये चाहकर भी किसी और को अपना दुश्मन नहीं बनाएगा। ये Moon सेंसिटिव भी बहुत ज़्यादा है, मतलब ये माइंडसेट बहुत सेंसिटिव है, ज़्यादा कोई अग्रेसिव एनवायरनमेंट के अंदर ही कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे। और ये है एक, अ, एयर साइन भी। तो एयर साइन के अंदर जब Moon होता है तो उसको चाहिए फ्रीडम। अगर आप इन लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, अगर आप इन लोगों को किसी भी तरीके से कहीं पे बांधने की, रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो फिर ये Moon और ये लोग आपके साथ कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे। कुछ भी करिए लेकिन इनको कंट्रोल करने की कोशिश मत करिए। दूसरा जो लीब्रा का साइन होता है वो मैस्कुलिन साइन भी है। यहाँ पे बहुत बार लोग ये मिस्टेक कर लेते हैं सोचने की कि ये लोग बहुत वल्नरेबल हैं, इनको ईजिली आप मैनिपुलेट कर सकते हैं। नहीं, जब इन लोगों का मन करेगा तो ये बहुत ज़्यादा एरोगेंट एंड रूड हो सकते हैं और ये ऐसी ऐसी बातें आपके बारे में आपको बता देंगे कि आपको लगेगा कि ये बात इन्होंने कैसे बोल दी। तो कहाँ पे डिप्लोमेसी रखनी है, कहाँ पे बहुत एरोगेंट होना है, इसका परफेक्ट बैलेंस है Moon इन लीब्रा। और जो Moon इन लीब्रा होता है ये काफ़ी क्रिएटिव, काफ़ी सेंशुअल एंड काफ़ी ब्यूटीफुल साइन है। और इसके अंदर जो माइंड है लोगों का ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन एट द सेम टाइम बहुत ज़्यादा कभी-कभी ऑल ओवर द प्लेस हो जाता है, तो नहीं समझ आता कि कैसे कंट्रोल किया जाए, क्योंकि यहाँ पे इनोवेशन भी काफ़ी ज़्यादा है, स्ट्रेंथ भी काफ़ी ज़्यादा है और उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि बैलेंस कैसे किया जाए अब Moon को, मतलब माइंड को कहाँ पे रुकना है ये नहीं पता, ब्रेक्स नहीं है, यहाँ पे सिर्फ स्पीड है। तो ये एक प्रॉब्लम है लीब्रा के साथ। अब आता है स्कॉर्पियो। नेचुरली स्कॉर्पियो के साइन के अंदर Moon को कहा जाता है डेबिलिटेटेड, मतलब ये नीच का Moon है। अब यहाँ पे मेनली बात क्या है, क्यों इस Moon को, अ, नेगेटिव लोग कंसिडर करते हैं। अगर Moon का काम है, माइंड का काम है अलग-अलग चीज़ों को सोचना, तो जिन लोगों का Moon स्कॉर्पियो के अंदर है वो लोग बेचारे अलग-अलग चीज़ों को सोच नहीं पाते, वो एक चीज़ के ऊपर अड़ जाते हैं। अगर इन्होंने सोच लिया है, इनकी जिद है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए, तो उस पर अड़ जाएँगे, चाहे इनके सालों साल बर्बाद हो जाएँ, फिर उस चीज़ से बाहर नहीं आ सकते। अगर किसी रिलेशनशिप में आ गए, किसी रिलेशनशिप में अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया, तो उसके बाद चाहे इनकी लाइफ के अंदर दस हज़ार लोग आ जाएँ, ये उस रिलेशनशिप से बाहर नहीं आ पाएँगे। तो एक जिसे कह सकते हैं ना, एक सेल्फ क्रिएटेड हेल, ये लोग अपने लिए एक सेल्फ क्रिएटेड हेल क्रिएट कर लेते हैं कि किसी भी सिचुएशन के अंदर इतना अंदर चले जाते हैं, इतना डिप्रेस हो जाते हैं, इतना अटैच हो जाते हैं कि फिर उस चीज़ से बाहर नहीं आ पाते। कभी-कभी ये लोग इतना अटैच हो जाते हैं किसी चीज़ से कि ये दोबारा उन जगहों पे नहीं जा सकते जिस जगह से इमोशनली कनेक्टेड हैं। इनको एक अंदर से एंजाइटी हो जाएगी फिर कि कैसे उस जगह को जाएं, कैसे उस जगह को फेस करें। तो यहाँ पे एक सेल्फ क्रिएटेड हेल है ये Moon, कि अपने माइंड के अंदर ही अपने आप को कैद कर लेना, ये वो बात हो जाती है। लेकिन रिसर्च के लिए Moon बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप इनसे किसी भी एक टॉपिक को इनको दे दीजिए कि इस टॉपिक के ऊपर रिसर्च करिए, तो ये आपको वो नॉलेज भी दे देंगे जो नॉलेज आपको कभी पता भी नहीं थी कि एग्जिस्ट भी करती है।
अब आते हैं सैजिटेरियस। सैजिटेरियस अगेन एक फायर साइन। फायर साइन में Moon हो जाता है हाइपर सेंसिटिव, प्लस सैजिटेरियस के साइन में Moon हो जाता है जिद्दी। यहाँ पे माइंड में कॉन्स्टेंटली चल रहा है कि अगर मैंने ये बात बोल दी तो ये बात ऐसे ही होगी। अब अगर सामने वाला इनका सीनियर भी है, सामने वाला इनका रिलेशन में इनका सुपीरियर भी है, तो भी ये सिर्फ यही सोचते रहेंगे कैसे इससे अपनी बात मनवाऊँ। यहाँ पे बात मनवाने के अंदर एक ईगो आ जाती है कि जो मैंने चीज़ बोल दी, मुझे जैसे करनी है मैं वैसे ही करूँगी या वैसे ही करूँगा। तो वो सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट होती है जिद की। प्लस काफ़ी ओल्ड स्कूल, जो चीज़ें जैसी चलती आ रही हैं वैसे ही चलने दो, ज़्यादा चेंजेस मत करो तो ये लोग खुश रहेंगे। लेकिन जैसे ही आपने इनकी चीज़ों को हल्का सा भी चेंज या शिफ्ट करने की कोशिश करी, इनके रूटीन को चेंज या शिफ्ट करने की कोशिश करी, तो फिर इनको समझ में नहीं आता कि आप सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए। प्लस इस एक साइन के अंदर जो Moon है उसके पास टैलेंट होता है किसी भी चीज़ को समझाने का, एक्सप्लेन करने का, और ये कभी-कभी एक्सप्लेन करने में ये भूल जाते हैं कि सामने वाले को हर्ट कर सकते हैं, उसकी फीलिंग को हर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इनके एग्जाम्पल्स और इनके समझाने का तरीका काफ़ी रूथलेस हो सकता है। तो यहाँ पे कभी-कभी ये जो एक फाइन लाइन होती है समझाने के बीच में और समझाते समझाते सरकास्टिक होने की, ये उस लाइन को भूल जाते हैं, क्रॉस कर जाते हैं। उसके बाद आता है कैप्रिकॉन। कैप्रिकॉन के साइन में Moon हो जाता है थोड़ा सा परेशान बट पावरफुल। परेशान कैसे? इनके ऊपर वर्कलोड बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा वर्कलोड। और प्रॉब्लम यह है ये अपना वर्कलोड किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, किसी को इनका काम दिखता भी नहीं है, लोगों को इनके फेलियर ज़्यादा दिखते हैं और अंदर ही अंदर इनके जो इमोशंस हैं वो इनको ड्राई कर देते हैं। क्योंकि जब जब इनको इमोशन की ज़रूरत होती है, इनको नरिशमेंट की ज़रूरत होती है, तब इनको इमोशंस दिखते नहीं हैं लोगों के अंदर, तब इनको नरिशमेंट नहीं दिखती। और इनकी लाइफ की सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि ना चाहते भी रिस्पॉन्सिबिलिटी का बर्डन इनके ऊपर बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे किसी भी काम को करने के लिए इनको बहुत भाग दौड़ करनी पड़ती है फिजिकली, तो फिजिकल एफर्ट ज़्यादा लगते हैं, सिर्फ मेंटल नहीं, फिजिकल एफर्ट ज़्यादा लगते हैं। एंड कहने को ये अर्थ साइन है, माइंड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इनको अपने ही लोग बहुत बार उल्लू बना लेते हैं बहुत आसानी से। जिनके ऊपर ये आंख बंद करके ट्रस्ट करते हैं, जिनके लिए इन्होंने सालों साल मेहनत करी हुई होती है, वो लोग बहुत ईजिली इनको बेवकूफ़ बना के इनसे काम निकलवा लेते हैं। लेकिन इन लोगों को ये बात पता होती है, और यही ट्रिक पॉइंट है, इनको ये बात पता होती है कि सामने वाला किस तरीके से बिहेव कर रहा है, लेकिन स्टिल ये कुछ भी नहीं बोल रहे होते हैं। एंड बेसिकली इनके रिवेंज लेने का तरीका होता है बहुत ड्राई हो जाना, और इनके दिमाग के अंदर तक जाना बहुत टफ है, इनको समझना बहुत टफ है। और ये भी एक मिसअंडरस्टूड साइन है Moon इन कैप्रिकॉन। लोग बहुत रूड कंसिडर करते हैं, लेकिन on a very real side इनका जो बिहेवियर है वो एक नारियल के जैसा है, कोकोनट के जैसा। ये बाहर से बहुत ज़्यादा टफ होंगे लेकिन अंदर से नहीं होंगे इतने टफ। ये अंदर से बहुत सेंसिटिव होंगे, एक एक बात की इनको टेंशन होगी, लेकिन वो टेंशन फेस पे नहीं दिखाएंगे। फेस पे आपको ये दिखाएंगे कि इनसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट एंड स्ट्रॉन्ग इंसान ही नहीं है कोई।
उसके बाद आता है एक्वेरियस। एक्वेरियस के साइन के अंदर मून होता है मिस्टिकल। ये एक लौता साइन है जो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है किसी भी चार्ट को रीड करने में, या हो सकता है मेरे चार्ट की कुछ प्लेसमेंट्स ऐसी हैं कि इस एक पर्टिकुलर प्लेसमेंट के साथ हमेशा मेरा कुछ ना कुछ इशू रहता है। जब भी मून इन एक्वेरियस होता है कोई ना कोई एक मिस्ट्री सामने निकल कर आती है, क्योंकि इनका चीज़ों को देखने का तरीका अलग है, इनका चीज़ों को फील करने का तरीका अलग है, इनका चीज़ों के ऊपर रिएक्ट करने का तरीका अलग है। अगर आपको ये लग रहा होगा कि अगर मैं ये बात बोलूँगा तो ये ऐसे रिएक्ट करेंगे, तो ये डेफिनेटली वैसे रिएक्ट करेंगे नहीं, कुछ और रिएक्शन देंगे। इनके माइंड में कॉन्स्टेंटली चल रहा होता है कि इस चीज़ को और बेटर तरीके से मैं कैसे कर सकता हूँ। अगर सामने वाले ने इस तरीके को ऐसे किया है इस चीज़ को, तो मैं इसको और ज़्यादा ईजीली, फास्ट और बेटर तरीके से कैसे करूँ। तो कॉन्स्टेंटली जो एक रेवोल्यूशन का एक साइड है वो इस मून के अंदर है, इन्वेंशन का साइड। ये मून काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इन्वेंशन के लिए। आप कोई भी नई चीज़ इन्वेंट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप कोई साइंटिफिक चीज़ ही इन्वेंट करें। कभी-कभी इंसान कोई काम करने की चीज़ को इतना सिंपल कर देता है कि आज तक घर में किसी ने वो चीज़ वैसे नहीं करी, लेकिन इन्होंने वो चीज़ वैसे कर दी। तो एक नए तरीके का इन्वेंशन, एक नई सोच इस एक मून के साथ कनेक्टेड है। उसके बाद है मून इन पाइसीज। जो पाइसीज का मून है वो मून, अ, एक लॉस्ट मून है। जैसे हमने सन को देखा था पाइसीज के साइन में, वो लॉस्ट था, लेकिन मून के साथ पॉजिटिव ये है, मून ऑलरेडी एक वाटरी ग्रह है और पाइसीज का साइन वाटर साइन है, ओशन का साइन है। तो यहाँ पे मून डबल इंटेलिजेंट है, एक लक्ष्मी, एक लक्ष्मी इंटेलिजेंस इसको मैं बोल सकती हूँ। मतलब यहाँ पे आपको पता है एग्जैक्टली आपको अपना फ़ायदा कैसे निकालना है, चाहे वो फ़ायदा स्पिरिचुअल हो, चाहे वो फ़ायदा रोमांटिक हो, चाहे वो फ़ायदा प्रोफेशनल हो, आपको हमेशा पता होगा कि इन्फॉर्मेशन कहाँ से निकाले, नॉलेज कहाँ से निकाले और उसको अपने प्रॉफिट के लिए कैसे लगाया जाए। लेकिन ये मून सिर्फ तब काम करेगा जब लेजीनेस कम हो, वरना ये मून काफ़ी लेजी हो जाता है। सब कुछ जानते बूझते ये मून कुछ भी नहीं करता, क्योंकि एक फिलोसफिकल साइड हमेशा एक्टिव रहता है, एक इमेजिनेटिव साइड हमेशा एक्टिव रहता है, एक इंट्यूटिव साइड हमेशा एक्टिव रहता है। इन लोगों को पता चल जाता है कि कोई भी चीज़ कैसे होगी, कब तक होगी और क्या करना है। गो विद द फ्लो वाली एनर्जी होती है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है moon, but at the same time अगर, अ, स्पिरिचुअलिटी के साथ बिल्कुल भी कनेक्शन नहीं है तो ये मून बहुत लंबा टाइम अपना वेस्ट करवा सकता है। और कॉन्स्टेंटली यहाँ पे जो सोच होती है बहुत इन डेप्थ होती है। कनेक्शन होगा तो बहुत डीप एंड एक्सट्रीम लेवल के ऊपर होगा, वरना सुपरफिशियल भी नहीं होगा। सुपरफिशियल लोग और सुपरफिशियल बातें बिल्कुल भी पसंद नहीं आएंगी। तो ये था मून इन पाइसीज। और ये सारे जितने भी साइन हैं, अब ये सिर्फ लेवल 1 या लेवल 2 है। अब इसके बाद हम बाकी के ग्रह को डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट ग्रह है वो जुपिटर है। इसके बाद हम जुपिटर को देखेंगे और इन सब ग्रह को कवर करने के बाद हम आएंगे साइन एंड हाउस प्लेसमेंट के ऊपर, एंड उसके बाद हम डिस्कस करेंगे नक्षत्र को। तो I hope आपको कुछ, अ, समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। I clear them out. Thank you.